हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Aanganwadi help desk में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि सितंबर 2023 की THR एवं HCM की डाटा एंट्री हमें पोषण ट्रैकर ऐप एप्लीकेशन के 19.5 वर्जन में किस प्रकार से करना है। तो इसके लिए आपको अपना पोषण ट्रैकर ऐप ओपन कर लेना है। सबसे पहले ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर एक ऑप्शन है सितंबर 2023 THR HCM data entry, इस ऑप्शन को आपको क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर गर्भवती महिलाओं का पेज है, स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए है और छः माह से तीन वर्ष के बच्चों के लिए और तीन से छः वर्ष के बच्चों के लिए। तो हमें सबसे पहले यह सुनिश्चित करना है कि हम THR किन महिलाओं को देते हैं और किन बच्चों को देते हैं और HCM किन महिलाओं को देते हैं और कितने बच कौन सी कैटेगरी के बच्चों के लिए देते हैं और सप्ताह में कितने दिन के लिए दिया जाता है। तो तो जो गर्भवती महिलाएं और स्तनपान कराने वाली माताएं और छः माह से तीन वर्ष के बच्चे हैं, इनको हम HCM प्रति मंगलवार को देते हैं। हफ्ते के हफ्ते में एक दिन, एक मंगलवार को एक दिवस के लिए, इसी तरह चार हफ्ते में प्रति मंगलवार को मिलाकर चार हफ्ते के लिए HCM दिया जाता है। इसके बाद THR हमें 21 दिवस के लिए देना होता है इन सभी हितग्राहियों के लिए। इस तरह से टोटल हमें 25 दिवस के लिए राशन इन हितग्राहियों को देना होता है। इसके विषय में हम किस प्रकार से काउंट करेंगे, इसके विषय में आगे वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके बाद है तीन से छः वर्ष के बच्चे। तो तीन से छः वर्ष के बच्चों को हम रेगुलर Aanganwadi केंद्र पर HCM गर्म पका भोजन देते हैं, इनको THR नहीं दिया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हम गर्भवती महिला वाले पेज को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर रजनी नाम की जो महिला है, इसको एक दिवस के लिए केवल HCM दिया गया है पिछले माह में और जीरो दिवस के लिए THR दिया गया है। तो यहाँ पर हमें अगर केंद्र पर THR था तो हमें THR की एंट्री करनी है। तो यहाँ पर हम 21 दिवस के लिए THR दे देंगे महिला को और एक दिवस के लिए HCM पहले से दे दिया गया है तो हम यहाँ पर तीन दिवस के लिए HCM दे देंगे। तो हफ्ताह के चार मंगलवार HCM हो गया, गर्म तैयार भोजन हो गया और इसके बाद THR हो गया 21 दिवस के लिए। इस तरह से हम सात सात दूनी चौदह, सात त्री इक्कीस, तीन सप्ताह में इक्कीस दिवस का देते हैं और एक HCM मिला करके इसी तरह मंगलवार को HCM, एक HCM, दो HCM, तीन और चार, तो एक HCM हो गया और तीन सप्ताह के एक एक HCM को मिलाकर तीन और एक चार हो जाएंगे। तो इस तरह चार HCM और सात तिरी इक्कीस, इक्कीस दिवस का THR। इस तरह से हमें पच्चीस दिवस की एंट्री सभी हितग्राहियों के लिए करनी है।
इसके बाद हम अगली महिला के लिए भर देते हैं। इस महिला के लिए यहाँ पर चार दिवस के लिए टी एच, एक दिवस के लिए एच सी एम पहले से दिया गया है तो हम यहाँ पर यहाँ पर हम तीन दिवस कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर चौदह चौदह डेज़ के लिए पहले से THR महिला को दे दिया गया है तो हम यहाँ पर केवल सात डेज़ के लिए लिख देंगे। इस तरह से पच्चीस दिवस हो गए। तो इस तरह से हमें THR भरना है और इस बॉक्स में एच सी एम और यहाँ पर उसका टोटल योग आ जाता है। इसके बाद हमें सभी महिलाओं का भर के सबमिट कर देना है। सबमिट सबमिट एक ही बार करना है आपको। दोबारा से आप सबमिट करेंगी तो सभी बॉक्स क्लोज हो जाते हैं। इसके बाद एंट्री नहीं हो सकती। तो सबसे पहले आप जांच लें इसको कि आपने सही भरा है भरा है या नहीं। इसके बाद आपको सबमिट कर देना है। आप यहाँ जैसे ही सबमिट पर क्लिक करती हैं तो यहाँ इस तरह से लिखा आता है confirmation. This form can only be used once, so please double check your entries before something something them. Are you sure you want to submit? आप लोग श्योर हैं कि आपने यह जानकारी सही भरी है। इसके बाद अगर आप चाहें तो इसमें कोई बदलाव नहीं कर सकती। तो इसके लिए यहाँ पर आपको यस पर क्लिक कर देना है। सक्सेस हो गया। इस तरह से लिखा आता है। यह यह देखिए आप सभी बॉक्स जैसे ही सक्सेस हुआ तो यह बॉक्स क्लोज हो गए पूरे। यहाँ पर अब कर्सर नहीं चलेगा। इसी प्रकार अब हमें अगले हितग्राही के लिए THR और एच सी एम की एंट्री करना है। तो अब हम स्तनपान कराने वाली माताओं के ऑप्शन को क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पर एक महिला दर्ज है केवल, तो यहाँ पर ना महिला के लिए THR दिया गया है पिछले माह में और ना ही यहाँ पर महिला को एच सी एम दिया गया है। तो दोनों की संख्या यहाँ पर जीरो है, तो हमें THR और एच सी एम की दोनों संख्या यहाँ पर भरनी है। यहाँ पर एच सी एम की संख्या THR की संख्या इक्कीस और एच सी एम की संख्या चार मिलाकर टोटल पच्चीस हो जाती हैं। तो इसके बाद अब हमें सबमिट कर देना है इसको। अब हमें छः माह से तीन इयर्स के बच्चों का भरना है, तो हम छः माह से तीन इयर्स वाले बच्चों की कैटेगरी वाले पेज को क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमें THR और एच सी एम दोनों की एंट्री करना है। यहाँ पर बच्चे के लिए केवल सात डेज के लिए THR दिया गया है और H C M zero days के लिए दिया गया है। हमें यहाँ पर दोनों की एंट्री करना है। तो यहाँ पर चार चार दिवस के लिए एच सी एम हो जाएगा और चौदह दिवस के लिए THR हो जाएगा, क्योंकि सात दिवस के लिए पहले से दे दिया गया था, तो यहाँ पर पच्चीस टोटल हो जाते हैं इस तरह। अगले बच्चे के लिए यहाँ पर जीरो जीरो है, THR भी जीरो, HCM भी जीरो, तो हमें यहाँ पर इक्कीस दिवस के लिए THR देना है बच्चे को और चार दिवस के लिए HCM देना है। अगर बच्चा पूरे माह उपस्थित नहीं हुआ, उसको एक भी पैकेट नहीं दिया गया और HCM भी नहीं दिया गया, तो हमें वहाँ पर जीरो कर देना है। और अगर केंद्र पर THR नहीं है तो इस स्थिति में हम सभी बॉक्सों को छोड़ देंगे, केवल HCM अगर वितरित किया गया है तो HCM वाले बॉक्स को भर देंगे। THR केंद्र पर नहीं था तो उस बॉक्स को भरे बिना ही सबमिट कर देंगे। यहाँ पर इसी तरह यहाँ पर देख लेते हैं, सात दिन के लिए केवल दिया गया तो चौदह दिवस के लिए THR और चार दिवस के लिए HCM। इसी प्रकार सभी बॉक्सों को हमें फिल कर लेना है। छः माह से तीन इयर्स के सभी बच्चों का THR और HCM भर के सबमिट कर देना है। यस पर क्लिक कर देना है। सबमिट हो चुका है सक्सेसफुली, सक्सेस लिखा गया। अब हम इसको बैक कर देते हैं। इसके बाद हमें अगली कैटेगरी के बच्चे के लिए भरना है। तो अब हम तीन वर्ष से छः वर्ष के बच्चों का THR और HCM, THR तो इनको दिया नहीं जाता, HCM केवल इनका भरना है। इस पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर पूरे फॉर्म में सभी बच्चों के लिए केवल एक दिवस का HCM भरा गया है और बाकी शेष है। तो यहाँ पर हमें THR वाले बॉक्स को खाली छोड़ देना है और HCM वाले बॉक्स में बाकी के शेष दिनों की एंट्री कर देना है। यहाँ पर एक दिवस के लिए HCM पहले से दे दिया गया है, तो अब हम यहाँ पर केवल चौबीस दिवस के, के लिए भरेंगे। यहाँ पर चौबीस कर देना है। आपके जितने भी दिन शेष रह गए हैं आप लोग वैसे भर सकती हैं संख्या उस प्रकार से। इस तरह आप सभी बॉक्सों को फिल करके सबमिट कर सकती हैं। सक्सेस हो चुका है। इस तरह हमारे सभी हितग्राहियों का टेक होम राशन और HCM भरा जा चुका है पिछले माह का। इसी तरह आप अपने सभी हितग्राहियों का कंप्लीट कर सकती हैं सत्रह अक्टूबर से पहले ही।